हेलो स्वागत है आपका फ्री जीके की शानल पे मेरा नाम है किरम भाबर आज के इस वीडियो में हम लता मंगेशकर जी के बारे में कुछ महतपून जानकारियां हसिल करेंगे लता मंगेशकर जी का निधन हो चुका है छे फरवरी 2022 को उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया है लता जी के निधन पर दो दिन का रास्ट शोक रहेगा हमारे पूरा भारत देश में इसमें देजवर में जंडा आधा जुका रहता है जो भी संगीत प्रेमी हैं जिनें संगीत बहुत जादा पसंद है उन्हें लता मंगेशकर जी की मृत्ति उपर गहरा दुख हुआ होगा इनके बारे में कुछ महत्पून जानकारी हम कवर कर लेते हैं क्योंकि अक्सर एक्जाम में जो चर्चित वैक्ती है जो बहुत ही जदा महत्पून है हाल ही में जिनका निधन हो जाता है उनके उपर अक्सर सवाल एक्जाम में पूछ ले जाते हैं तो कुछ महत्पुन जानकरी हम कवर करेगे लता बंगेशकर जी का जन्म कभ हुआ था तारिक याद रखेगा 28 सितमबर 1939 में लता मंगेशकर जी का जन्म हुआ है हम इस कोशन को डिटेल में समझेंगे करीब 80 साल से संगेत की दुनिया में सक्रिय रही है लता मंगेशकर जी इनका जन हुआ था 28 सितंबर सन 1929 को मध्यप्रदेश के इंदवर में हुआ था। याद रखना है आपको कहां से हैं यह तो मध्यप्रदेश के इंदवर से। 13 साल की छोटी उम्र में सन 1942 से उन्होंने गाना शुरू कर दिया था। लताजी के पिताजी हैं इनका नाम भी आद रखेगा पंडित दिनानाथ मंगेशकर। संगीत की दुन्या और मराठे रंगमंच में जाने पहचाने नाम थे यह। उन्होंने ही लताजी को संगीत के शिक्षा दी थी। पांच भाई बहन हैं उनमें से सबसे बड़ी हैं लताजी। तीन बहन हैं इनके आसा भोसले। आसा भोसले को सभी जानते हैं यह भी बहुती सुन्दर गीत हैं इनका भी बहुती अच्छा गाती हैं। पुराने गाने जिन्होंने भी सुनके रखे हैं लता मंगेशकर और आसा भोसले इन दो के गाने बहुत ही जादा फेमस हैं देखे इनकी एक और बहन है उशा मंगेशकर और मीना मंगेशकर एक भाई है इनका भाई का नाम है हर्देयानात मंगेशकर अगला सवाल है लता मंग पुप नागरिक सम्मान कौन सा है भारत रत्न है इससे लता मगिश्कर जी को नवाजा गया है लेकिन किस सन में याद रखेगा सन 2001 में तब सन 2001 में देखें सन 2001 में मिला था भारत रत्न है प्रामगिशकर जी को सन 2001 में संगीत की दुनिया में उनके योगदान के लिए भारत के सर्वोच नागरिक संबान भारत रतने से उन्हें नवाजा गया था इससे पहले भी उन्हें कई संबान दिये गए हैं जिन में पद्म विभूशन पद्म भूशन और दादा साय फाल के जैसे बड़े बड़े सम्मान शामिल हैं कम ही लोग जानते होंगे इस बात को कि जो लता जी है वह सात में गाईका तो थी सात में संगीत कार भी रही है और उनका खुद का अपना फिल्म प्रोडेक्शन भी था जिसके बैनर तले बनी फिल्म का नाम है लेकिन इस फिल्म के फिल्म लेकिन को पांच और नैशनल अवार्ड मिल चुके हैं हाल ही में चर्चित गाईका का कोरोना की वज़े से 92 वर्ष की उम्र में निधन हो गया छे फरवरी 2022 को ठीके डेट भी आद रखेगा सिक्स फरवरी 2022 को इनका निधन हो गया है क्या नाम है इनका तो लता मंगे ठीके इस तरह की जो सवाल मैंने यहां पर बनाया है यह सवाल बहुत बार करेंट अफेर में पूछा जा चुका है हाल ही में जिस भी चर्चित वैक्ति का निधन होता है उनके उपर सवाल अकसर पूछ लिया जाता है ठीके जो भी आभी आपका कॉम्टिटिव एक्जाम आ आज उन्होंने मुंबई की ब्रीच केंडी अस्पिताल में आखरी सांस लिए कौन से होस्पिटल में मुंबई की ब्रीच केंडी अस्पिताल में लता जी के निधन पर दो दिन का रास्टे शोक रहेगा कितने दिन का दो दिन का रास्टे शोक देश भर में जंडा आधा ज पॉजिटिव आई थी जिसके बाद उन्हें तुरंट अस्पिताल में भरती कराया गया उन्होंने कोरोना और नीमोनिया दोनों से 29 दिन तक एक साथ जंग लड़ी थी स्वर कोकिला के उपनाम से किसी जाना चाता है स्वर कोकिला किसे कहते हैं तो लता मंगेशकर जी को कहते हैं ठीक है सभी व्यक्ति स्वर कोकिला के नाम से किसी जानते हैं लता मंगेशकर जी को जानते हैं देखें ए मेरे वतन के लोगों जो गाना है जो आप हर बार 26 जनवरिय या 15 अगस्त को सुनते हैं, बहुत सार बच्चे इस पर डांक्स करते हैं, तो यह जो गाना है, यह एक हिंदी देश भक्ती गीत है, जिसे कवी प्रदीप ने लिखा था और जिसे सी रामचंद्र जी ने संगीत दिया था, यह जो गीत है, यह चीनी आकरमण के समय मारे गए भ अंतंतर दिवस के आउसर पर रामलेला मैदान में जब ततकालीन प्रधन मंत्री थे पंडित जवाहर लाल नहरोजी, इनकी उपस्तित में जब यह प्रजेंट थे, वहाँ पर उपस्तित थे, तो इन्होंने यह गाना गाया था, चीन से हुए युद्ध के बाद, 27 जनवरी सन 1963 में डेल ही नैशनल स्टेडियम में स्वर कोकिला लता मंगेशकर जी ने यह गाना गाया था, यह कहा जाता है कि इस गाने को सुनने के बाद, जो पंडित जवालाल नहरोजी हैं, उनकी आँखे भराई थी, वाकई में यह गाना बहुती ज़दा अच्छा है, अगर आप इसको ध्यान से सुनेंगे, तो जो भी व्यक्ति अपने भारत देश से बहुत ज़दा प्रेम करते हैं, उनकी आँखों में जरूरास हुआ जाएंगे, बहुती सुन्दर गाना है, फेमस कप हुआ था यह गाना, जब लता मंगेशकर जी ने इसे गाया था, जब हमारे पूल में आपको यह गाना जरूर 26 जनवरी और 15 अगस्त को सुनने के लिए मिलेगा, आज की वीडियो में इतना ही लताजी से रिलिटेट जो महत्मुन चीज़े थी, वो मैंने कवर करवा दी हैं, क्योंकि अक्सर हमारे कॉम्पेटिटिव एक्जाम में यह चलन है, चलता इस चानल को आप जरू सब्सक्राइब करते हैं, ठैंक यू